11 फरवरी को मद्रदेश के आदिवासी अंचल जावासिले से प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी लोकसभा चुनाओ प्रचार का आगाज जनजाती सम्मेलन से करने जा रहे हैं इस आयोजन को लेकर महीला बाल विकास मंत्री निर्मला भूरिया ने प्रेस कॉन्फरेंस कर जान करी दी है इस दोरान उन्होंने कहा कि देश के प्रधान मंत्री के इस कारिक्रम की जबरजस्त तयारी की चा रही है इस कारिक्रम में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत गौरफ शाली जन्जातिय परंपरा और संस्कृति के अनुरूप होगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आगामी 11 फरवरी को जन्जातिय सम्मेलन को संभोधित करेंगे इस सम्मिलन की माधियम सी मध्रप्रदेश और गुजराद दोरो राज्यों के आदिवासी वर्ग से जुड़ने का प्रयास किया जाएगा और खुशी का दिन है कि एक जनजाती सम्मेलन यहाँ पर होने जा रहा है और उसको संबोधित करने के लिए माननी प्रधार मंद्री जी हमारे बीच में आ रहे हैं और उसके तैयारी को लेकर के गल्बी हमारे वरिष्ण नेतरत और गुपाल से और आये थे और यहाँ पर आ रहे हैं वो और खारकर जनजाती के लिए काफी कुछ करने की इच्छा उनके मन में है और किया है और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि विश्व में जहां भी वो जाते हैं तो एक अपनी छाप छोड़ करके आते हैं और जहां राममंदीर वाला भी बात है कि जो सोचा भी नहीं था कि ये राममंदीर बनेगा क्या और आज हम जा रहे हैं लाखों लोग दर्शन करने की जा रहे हैं और मुख्य विश्य यही है कि हम ज्यादा से ज्यादा संख्या में यहां आ करके और उन्हें सुने और यही मुख्य विश्य हम दुकों का है आज की प्रेश का कि दो साथ करोर रुपे महिलाबाल विकास के लिए आने वारी काई करता साहिकाओं को तेले मंजूर किया लिए उन्पियों जिना में तो तो इसे अधित्रत करवाएं ने देखिए चहां भी जा रहे थे महां माग आ रहे थे कि ती मेने कम को मांदे नहीं मिल पारा था और अधिवासी हो या सामानी वर्खो अब यह है तो यह दोनों में हो रहे हैं तो वह सभी में बटा चाहें वह आदिवासी हो या सामानी वर्खो अब यह है उर्षेख यह यह दूनों में हो रहा है दिवासी हो सामानी में बटाहा सफ़ले कि perlu कंषा इसा रहा है को इनका पैसा है नहीं है कि कुछ उनका dépend स्थे को समझने में थोड़ी हो है मिस्टेप इसलें इस तरह का महौल बनाने का काम कर देंए